मोहम्मद सिराज मचा रहे हैं कहर। क्या Mohammed Siraj test one day T twenty में जो उनकी बॉलिंग है वो क्या है सबसे जहर?
सबसे ज्यादा।
नहीं, जहर बॉलिंग तो चल रही है और मतलब इस चीज को आज मोहम्मद सिराज पर हम ये वीडियो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि भाई मुझे लगता है कि इससे ज्यादा इंप्रूव्ड बॉलर मैंने लेटली तो नहीं देखा।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, हाल ही में तो नहीं है। और वैसे भी जो बुमराह की कमी थी ना, कि जो Team India को लग रही थी कि भाई बुमराह नहीं होगा तो पता नहीं क्या होगा Team India का, वो सिराज ने आके संभाल लिया, क्योंकि शमी तो अपनी जगह पे हैं और सिराज ने आए, उन्होंने कहा बुमराह नहीं है तो क्या हो गया भाई बैठा है।
हम्म हाँ, क्या होगा? हम्म हाँ। क्या हुआ भाई, हम खड़े तो है यहाँ पर।
हाँ।
पर मतलब मोहम्मद सिराज की जो तारीफ करनी पड़ेगी वो एक तारीफ इसलिए भी है क्योंकि अब ये ऑल फॉर्मेट बॉलर हैं। जो आपने बड़ी बढ़िया बात कही कि बुमराह का रिप्लेसमेंट इसलिए क्योंकि ऑल फॉर्मेट में ये कर रहे हैं और ऑल फॉर्मेट में सिराज कहर मचा रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
इस टाइम पर आईपीएल में भी ये सीधा सीधा टेस्टामेंट है उनकी बॉलिंग के लिए कि वो पर्पल कैप की रेस में काफी आगे चल रहे हैं, बढ़िया मतलब टॉप फाइव के अंदर चल रहे हैं मोहम्मद सिराज।
हम्म। हाँ, टॉप फाइव के अंदर है।
और मैं बार बार सिराज के ऊपर मुझे तो तुमसे डिस्कस करना है यार, सिराज तो अशोक डिंडा एकेडमी का लोग बताते थे कि अशोक डिंडा टाइप वाली जो बॉलिंग है उसके मतलब फ्लैग बियरर हैं।
<laughs> सही में यार। हम्म। हाँ।
और जब शुरुआत में आए थे तो लोगों ने कहा भाई ये तो सिर्फ रन देने के लिए आया है, इसके बस का कुछ नहीं, पता नहीं विराट कोहली क्यों ढो रहा है इसको बार बार के आरसीबी पता नहीं क्यों ले लेता है।
बार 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 विराट कोहली
लेकिन भाई सिराज ने इस टाइम पर अपनी बॉलिंग से सबका मुंह बंद कर रखा है।
बिल्कुल यार, मतलब हर मैच में विकेट निकाल रहे हैं, हर मैच में ऐसा हो रहा है कि यार सिराज के ओवर मतलब बैट्समैन आते हैं और वो सोचते हैं भाई सिराज वाला ओवर आराम से निकाल दे।
हम्म आराम से खेल।
तो यही कहर है बॉलर का कि भाई बैट्समैन आए और वो सोचे कि यार इस पे रन नहीं मारता।
हम्म हाँ बिल्कुल। और मतलब ये एक होता था कि फास्ट बॉलर की ना एक अलग दहशत होती है कि भाई इसके टी ट्वेंटी में चार ओवर हैं, चल इसको निकाल लेते हैं, टेस्ट में चल इसका स्पेल है इसे निकाल लेते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। निकाल देते हैं।
और मतलब जिस तरीके से सिराज ने टर्न अराउंड किया है और खास तौर पर वो वाली बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी जो Team India ने बिल्कुल लंगड़े लूलों के साथ जीती थी <laughs> तो मतलब वो वाली जब बिल्कुल सारी की सारी टीम चरमरा गई थी, बहुत लोग इंजर्ड थे, वहां पर सिराज ने जिस तरीके से अपनी टेस्ट बॉलिंग को निखारा था, अब वो एकदम से ऑल फॉर्मेट बॉलर दिखाई देते हैं।
हम्म। ओह हाँ। <laughs> हम्म। हम्म।
और इस टाइम पर अगर आरसीबी अच्छा परफॉर्म कर रही है तो सब लोग भले ही क्रेडिट दे दें विराट कोहली को, फाफ डुप्लेसी को, मैक्सवेल को, क्या कहते हैं उसे, केजीएफ को, केजीएफ को आप कितना भी आप आ, दे दो आप क्रेडिट, लेकिन भैया आरसीबी अगर बढ़िया कर रही है तो उसमें मोहम्मद सिराज का भी बहुत बड़ा हाथ है।
केजीएफ। हम्म। बहुत बड़ा आता है। अब वो केजीएफ को केजीएफ्स करना पड़ेगा, वो प्लूरल हो गया है वो केजीएफ, तो वो ज्यादा केजीएफ है वो सिराज की वजह से हो रहा है कि अगर आपकी बैटिंग स्ट्रांग तीन जनों की वजह से है तो बॉलिंग अगर हल्की सी भी स्ट्रांग है तो उसमें सबसे बड़ा हाथ सिराज का है।
हाँ हाँ बिल्कुल, हाँ हाँ सिराज का है। और सिराज जिस तरीके से इस आईपीएल में बॉलिंग कर रहे हैं लगातार, मतलब जहर उगल रहे हैं वो वहां पर अपनी बॉलिंग से। और मजे की बात यह है कि सिराज को आप किसी भी तरीके से यूज कर रहे हो अभी, और खासतौर पर अच्छा एक चीज तो माननी पड़ेगी, क्या सिराज का जो ये जो करियर का जो जंप है उसका क्रेडिट आप सबसे ज्यादा किसको दोगे?
हम्म। हाँ। कोहली को, विराट कोहली।
कोहली को। भाई विराट कोहली की कप्तानी में ये आदमी एक अलग ही आदमी है ये, मतलब मोहम्मद सिराज में पंख और लग जाते हैं ये कोहली की कप्तानी में।
हाँ। <laughs> कह रहे कोहली भाई है, मैं जान लगा दूंगा कोहली भाई, मैं मियाँ भाई ऐसे नहीं कहते मेरे को, मैं जान लगा दूंगा, आप देखते रहो।
हाँ जान दे दूंगा। हाँ। और मतलब मियाँ भाई की डेयरिंग फुल चल रही है। और मतलब एक सिराज के लिए ना एक लोगों का एक अफेक्शन भी है, एक प्यार भी है।
हम्म।
बहुत ही मॉडेस्ट बैकग्राउंड से वो बंदा आया है, बहुत ही मतलब जब शुरुआत उन्होंने करी थी जिस तरीके से वो रन खाते थे, सब लोगों ने बिल्कुल उनको कह दिया था कि भाई इसको क्यों ही खिला रहे हो, कौन सा कोटा है, <laughs> अशोक डिंडा जी से सीख कर आए हैं ये bowling.
हाँ। हम्म। हाँ, श्री श्री अशोक डिंडा के लिए है ये। हाँ।
मतलब लोगों ने इस इस तरीके के ट्रोल करना उनको शुरू कर दिया था, पर जिस तरीके से उन्होंने वापसी करी है मजा आ गया है। और खासतौर पर जो हम बार बार लगातार कह रहे हैं डब्ल्यूटीसी की जैसे टीम है, अभी वो अनाउंस हुई और एकदम से लोग कह रहे हैं कि यार बुमराह नहीं है, बुमराह नहीं है।
हम्म।
एकदम से आप फास्ट बॉलिंग में देखते हो कि सिराज है, शमी है और तीसरा देखना है कि उमेश यादव है या जयदेव उनादकट है, तो ऐसा नहीं लगता कि यार ये टीम ना किस तरीके से करेगी काम।
हम्म। हाँ, कि बॉलिंग भी आपको स्ट्रांग लग रही है, ऐसा नहीं है कि मतलब पिछला जब एशिया कप था पिछले साल का, तब बुमराह की इंजरी का वो शुरुआती दौर था कि भाई कि अब बुमराह की रिप्लेसमेंट किसे लाए, तब बौखलाए पड़े थे कि भाई हमारे पास बॉलर है कौन, हम क्या आवेश खान लेके आए?
हाँ बिल्कुल, हाँ या तब भी सिराज को ले, आवेश खान को ले गए भाई, आवेश खान जिसका काम हेलमेट पटकना है यूं।
<laughs> आवेश
<laughs> वो
उसको लेके जा रहे हो यार आप। उसके बाद भी आप दीपक चाहर को कभी कभार कंटेंशन में ले रहे हो।
दीपक चाहर का तो नेचर आप जानते हो, कभी इधर की हैमस्ट्रिंग कभी उधर की हैमस्ट्रिंग है, हाँ इनकी हैमस्ट्रिंग हाँ हाँ।
हम्म, यार यार हमारी हैमस्ट्रिंग में बड़ी दिक्कत, जांघें मजबूत नहीं हो रही वाली है इनकी।
लेकिन सिराज ने जिस तरीके से ना सिर्फ क्रिकेट खेला है अपनी फिटनेस पर, अच्छा विराट कोहली की एक तारीफ तो ये है फिटनेस, सिर्फ सरफराज खान के अलावा वो सबकी फिटनेस ठीक कर बैठा है भाई।
हम्म। फिटनेस।
सिर्फ सरफराज खान की फिटनेस वो आरसीबी में रहकर भी चला गया, इसी वजह से तो नहीं गए कि वो फिटनेस ठीक नहीं हो रही, निकाल इसे दे रहा
हाँ हाँ यार ये बहुत मेरे को खाने वाने नहीं दे रहे, सरफराज खुद गए हो, कह रहे भाई जब खाने बैठता हूँ ये बंदा ये ग्रिल्ड चिकन रख देते हैं मेरे आगे आके, मेरे को बटर चिकन खाना है यार।
एकदम ये आ जाता है। हाँ। लेकिन मतलब जिस तरीके से सरफराज ने बॉलिंग करी, और हम उनके थोड़े से रिकॉर्ड्स के बारे में भी बात करेंगे, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ आईपीएल में उनकी परफॉर्मेंस के बाद ये हमारा प्यार नहीं उमड़ा है उनके ऊपर।
हम्म। हाँ।
आप अगर देखो अभी तक वनडे की टीम में भी ना सिराज को, जैसा कि आपने बिल्कुल सही कहा, टी ट्वेंटी में एशिया कप के टाइम से कोई सिराज को भाव नहीं दे रहा था।
हम्म। हाँ।
लोगों ने अच्छा ये मान लिया था कि ये तो सिर्फ रेड बॉल से ही बढ़िया बॉल फेंक सकता है, ये सिर्फ टेस्ट का बॉलर है।
हाँ, ये ये सिर्फ टेस्ट मैच का Bowler है।
लेकिन जिस तरीके से सिराज ने वापसी करी है, जो लेटली जो सिराज ने वनडे में बॉलिंग करी है, टी ट्वेंटी में बॉलिंग करी है, टी ट्वेंटी में तो बहुत ही कम उनको मौका मिला है। अभी हम उनके स्टैट्स अगर मैं आपको बताऊं तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल कुल आठ मैच खेले हैं, पांच साल से ये बंदा खेल रहा है, कुल आठ टी ट्वेंटी मैच खेले हैं।
कुल मिला के बता।
और वो क्यों आए हैं?
हम्म।
क्योंकि 2017 में इनका डेब्यू हुआ था, वहां पर इन्होंने चार ओवर में तिरपन रन दे दिए थे। तो मतलब ये उस हमने बताया कि पहले ही मैच में फिफ्टी <laughs> तो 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 वहां से एक लेबल चिपक गया कि नहीं यार इस बंदे को बॉलिंग नहीं आती, इसको बॉलिंग मत दीजिए।
फिफ्टी वो अशोक डिंडा जी। हम्म।
और फिर उसके बाद अगले मैच में जब उन्होंने बॉलिंग करी तो चार ओवर में 45 रन दिए, फिर चार ओवर में 50 रन दिए। तो वहीं से एक सेटअप शुरू हो गया था, एक ये चीज शुरू हो गई थी कि सिराज से भैया आप इनको वाइट टी ट्वेंटी में मत दो।
टी ट्वेंटी में मत खिलाओ, ये ठप्पा पड़ गया था उनके ऊपर।
हाँ, लेकिन लेटली उन्होंने जो 2022 में जब उनको मौका मिला अक्टूबर नवंबर में, तो उनका जो बॉलिंग थी उसमें एक में चार विकेट, दो विकेट, मतलब जिस तरीके से, और सिर्फ और सिर्फ ये टी ट्वेंटी की बात नहीं, अगर आप वनडे का भी रिकॉर्ड देखो, जो लेटेस्ट जो रिकॉर्ड है भाई, इक्का दुक्का ही मैच होगा जिसमें ये विकेट नहीं ले रहे।
हम्म। हम्म। हाँ, पिछले पंद्रह मैचों में मात्र एक ऐसा मैच है जिसमें सिराज विकेटलेस गए हैं, नहीं तो हर ओडीआई के अंदर मेडन निकाल रहे हैं।
हाँ। हाँ,
टी ट्वेंटी में भी एक मैच है जिसमें उन्होंने मेडन निकाल दिया यार।
मेडन निकाला है। तो और और जैसा कि हमने कहा, सिराज की बॉलिंग से इतनी इंप्रूव्ड बॉलिंग जो है सिराज की, वाकई में लेटली आपने Team India में, Team India के पास जो बैट्समैन है वो पुराने बैट्समैन है भाई, मतलब कोहली, रोहित, जो पुराने लेजेंड है।
हाँ। हम्म।
लेटली आपको कोई ऐसा प्लेयर नहीं दिखाई दिया होगा, सूर्य कुमार यादव दिखाई दिए पर वो सिर्फ एक फॉर्मेट में चिपक कर रह गए, वनडे में उनसे रन नहीं लग रहे, टेस्ट में उनसे रन नहीं बने, सिर्फ टी ट्वेंटी फॉर्मेट में वो महारत बनकर रह गए।
हाँ, टी ट्वेंटी
ऑल फॉर्मेट में आकर किसी प्लेयर ने धागा खोल दिया हो, वो सिराज है।
वो बिल्कुल सिराज है, उसके अलावा और कोई नहीं है। मतलब ऋषभ पंत को कहीं ना कहीं कंसीडर कर रहे थे, लेकिन वो भी अपने फॉर्म से जूझ रहे थे।
वो भी देखो, और मतलब ऋषभ पंत के साथ तो प्रॉब्लम ये हुई कि लोगों को लगा कि ये टी ट्वेंटी का बैट्समैन है, उसने टेस्ट में रन मारे, ठीक है ना।
हाँ,
लोगों को लगा कि नहीं यार ये इतना बढ़िया, इतना तेज ही टेस्ट में खेलता है तो टी ट्वेंटी में भी तेज खेलेगा, वहां पर वो टेस्ट इनिंग टेस्ट इनिंग खेल रहे हैं।
हम्म, वो टेस्ट बयालीस बॉलों में तीस रन।
है, हाँ। और वहां पर ऋषभ पंत के साथ हुआ भी गलत कि उनको ना मन मुताबिक स्लॉट्स भी नहीं मिले, क्योंकि वनडे में ओपनिंग स्लॉट तो आपको पता है फुल है, रोहित शर्मा एक जगह बैठे हुए हैं और दूसरे में दामाद बी के एल राहुल, वो वो उनको नहीं, उनको मतलब बिल्कुल भी जगह नहीं दे रहे, तो <laughs> शुभमन गिल लेकर आया गया है, बंदे ने किया किल, तब आया शुभमन गिल।
हम्म। वो और <laughs> बीकेएल भाई बड़ी मुश्किल से हटा के उनको शुभमन गिल लाया गया है। हाँ।
<laughs> तो, तो, तो वहां पर मतलब ऋषभ पंत के साथ भी वो मसला हुआ है, लेकिन बॉलिंग में जिस आदमी ने बढ़िया चौंकाया, और टेस्ट मैच में तो हमने जैसा कहा कि लेटली जिस तरीके की बॉलिंग करी है, एक शायद वो जो व्हाइट बॉल वाला जो था कि यार टी ट्वेंटी में इनको ज़्यादा मौके नहीं मिले, वाकई में क्या ये टी ट्वेंटी में इंडियन पिचेस पर भी काम कर पाएंगे, क्योंकि न्यूजीलैंड की पिचेस पर लास्ट में मौका मिला था, वहां पर उन्होंने विकेट चटकाए।
हम्म। हम्म। बढ़िया खेला।
लेकिन अब इस आईपीएल ने यह भी दिखा दिया है, पिछले आईपीएल में भी दिखा दिया था कि भाई मोहम्मद सिराज बहुत चेंज है और बहुत बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल यार, मतलब दोनों तरफ स्विंग करा रहे हैं यार ये बॉल को, स्पीड इनकी 140 के पार निकल रही है, तो यार इससे बढ़िया बॉलर तो मुझे नहीं लगता हाल ही में कि
हाँ, और शुरुआती ओवर में और एंड ओवर में, मतलब स्लॉग ओवर्स में भी बिल्कुल जो बिल्कुल किलिंग ओवर्स होते हैं, और शुरुआत में भी पावर प्ले में भी हर जगह मोहम्मद सिराज बढ़िया बॉलिंग कर रहे हैं।
हाँ।
तो मेरा जो सवाल है जो मैं ऑडियंस से पूछना चाहता हूं कि क्या मोहम्मद सिराज इंडिया के इस टाइम पर नंबर वन बॉलर हैं?
हम्म।
और मैं नंबर वन बॉलर इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर आप ऑल फॉर्मेट की बात करो तो देखिए जो रविचंद्रन अश्विन है, आप कह सकते हो सबसे ज्यादा रिकॉर्ड्स हैं, बिल्कुल लेजेंड है अपने आप में, लेकिन वनडे टी ट्वेंटी में पीछे दिखाई देते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। थोड़े पीछे हैं।
जडेजा अभी दोबारा आए हैं, आप उनको लेकिन नंबर वन Bowler नहीं मान सकते।
हाँ, नंबर वन नहीं कह सकते।
बुमराह अभी आपको पता ही है कितने टाइम से इंजर्ड है, पता नहीं कब वापसी हो पाएगी। तो क्या ऐसे में इस टाइम पर Mohammed Siraj number one Bowler हैं Team India के, ये आप कमेंट में लिखकर बताओ। या आपको लगता है कि अभी भी मोहम्मद सिराज को एक लंबा सफर तय करना है, देखना चाहिए, एकदम से उनको हीरो नहीं बनाना चाहिए, ये भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो। पर तुम क्या कहते हो, सिराज कैसा है?
सिराज नंबर वन है। मुझे लगता है अभी के टाइम पे शमी और सिराज दोनों ही एक इस लेवल पे चल रहे हैं कि जिससे हाँ तीनों ही फॉर्मेट खेल रहे हैं इंडिया के लिए, तो दोनों की ही दहशत बनी हुई है सारे ही बैट्समैन के अंदर, चाहे कोई
हाँ। हम्म। क्योंकि दोनों ही तीनों फॉर्मेट भी खेल रहे हैं अब। हम्म। हाँ। ऑल्दो शमी पे ज्यादा रन लग रहे हैं लास्ट के ओवर्स में, इतने सिराज नहीं खा रहे इतने रन।
हाँ सिराज इतने नहीं खा रहे, तो थोड़ा सा एक अपर एज ले गए हैं, तो मेरे हिसाब से तो नंबर वन Bowler है सिराज।
पर आपका क्या हिसाब कहता है, क्योंकि आपका हिसाब ही तो मैटर करता है। <laughs> कमेंट सेक्शन खुला हुआ है आपके लिए। Uncut के वीडियोस पर इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन इस कमेंट में, इस वीडियो के कमेंट में जाकर यह बता दो कि क्या आपको लगता है कि Mohammed Siraj number one Bowler हैं और 10 में से मोहम्मद सिराज को कितने नंबर मिलने चाहिए, ये भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो। बाकी Uncut पर वीडियोस लगातार आ रहे हैं क्रिकेट के, आईपीएल हम लगातार देख रहे हैं, उसके भी वीडियोस लेकर आते रहेंगे, तो अपना प्यार Uncut के लिए बनाए रखिए। मेरा नाम है Chayan Rastogi और आप देख रहे हैं Uncut.
मेरा नाम है Prashant Kapoor, Uncut.